Hello friends, welcome to our channel. आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंसान के लिए सबसे ज़्यादा भरोसेमंद माने जाने वाले एनिमल डॉग की। आज आपको डॉग के बारे में ऐसी जानकारियां मिलने वाली हैं जो आपको हैरान कर देंगी और साथ ही जानकारियां आपने पहले भी कभी नहीं सुनी होंगी। अगर आप एक डॉग ऑनर नहीं भी हैं तब भी ये मज़ेदार जानकारियां आपको ज़रूर पसंद आएंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। नंबर वन, फ्रेंड्स, अक्सर आपने भी कभी ना कभी कुत्तों को गाड़ियों या फिर बाइक के पीछे भौंककर दौड़ लगाते हुए देखा ही होगा। कुत्ते ऐसा बिना वजह नहीं करते। दरअसल कुत्ते गाड़ियों के टायर पर शूशू करके अपना इलाका तय करते हैं। जब वो गाड़ी दूसरे इलाके या फिर दूसरे एरिया से गुजरती है तो उस एरिया के कुत्तों को दूसरे एरिया के कुत्ते के शूशू की वो स्मेल सहन नहीं होती और वे गाड़ी के पीछे भागने लगते हैं। इसी वजह से कुत्ते कार या बाइक का पीछा करते हैं। नंबर टू, ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है कि ज्यादातर पालतू कुत्ते चॉकलेट खाने की वजह से ही मरते हैं। चॉकलेट कुत्तों के लिए जहर होती है। चॉकलेट में एक तत्व थियोब्रोमाइन मौजूद रहता है जिसमें कैफीन जैसे गुण पाए जाते हैं। यह कुत्तों के नाड़ी तंत्र को प्रभावित करता है। नंबर थ्री, जन्म के समय कुत्ते के पिल्ले अंधे, बहरे और बिना दांत वाले होते हैं। अपनी नाक के हीट सेंसर की वजह से ही ये अपनी मां को ढूंढ निकालते हैं। नंबर फोर, मेल डॉग्स यानी कि नर कुत्ते पैर उठाकर सुसु इसलिए करते हैं क्योंकि वे अपने सुसु के निशान को ज्यादा से ज्यादा ऊंचा बनाना चाहते हैं। ज्यादा ऊंचाई तक सुसु करके उन्हें ये एहसास होता है कि वे लंबे और खतरनाक हैं। नंबर फाइव, फ्रेंड्स, आपने भी देखा ही होगा कि कुत्तों को घर से कितने ही दूर छोड़ दें तब भी वे अपना घर कभी नहीं भूलते और कुछ ही दिनों बाद अपने घर वापस लौट आते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि कुत्ते पृथ्वी के चुंबक के क्षेत्र यानी कि मैग्नेटिक फील्ड को समझ सकते हैं। इसी वजह से कुत्ते बड़ी आसानी से अपना घर ढूंढ निकालते हैं। नंबर सिक्स, जब कुत्ते एक दूसरे पर भौंकते हैं तो वे अपने भौंकने की पिच को एडजस्ट करते हैं ताकि उनकी आवाज दूसरे कुत्तों से अलग सुनाई दे। नंबर सेवन, कुत्तों के सूंघने की शक्ति इतनी तेज होती है कि वे बीमारी को भी सूंघ लेते हैं। इंसान में होने वाले कैंसर और बाकी दूसरी बीमारियों का पता लगाने के लिए कुत्तों को ट्रेन किया जा सकता है। कुत्ते सांस की गंध से कैंसर सेल्स को सूंघ सकते हैं। जॉर्ज नाम के कुत्ते ने इंटरनेशनल लेवल पर इसी वजह से काफी सुर्खियां भी बटोरी थी। जॉर्ज कैंसर को सूंघने वाला पहला ट्रेन कुत्ता था।
नंबर एट, कुत्ते के सूंघने की क्षमता इंसानों की तुलना में दस हजार गुना ज्यादा होती है। एक बार सूंघी गई चीज कुत्ते अगली बार भी पहचान लेते हैं। इस गुण के कारण ही कुत्तों का इस्तेमाल विस्फोटक और नशीले पदार्थों का पता लगाने में किया जाता है। नंबर नाइन, एक जेनेटिक गड़बड़ी की वजह से डालमेशियन नस्ल के तीस परसेंट कुत्ते कम से कम एक कान से बहरे होते हैं। इसके बाद भी मनुष्यों की तुलना में इनके सुनने की शक्ति काफी बेहतर होती है। नंबर टेन, अगर आपका कुत्ता घर से बाहर चला गया है तो उसका पीछा करने के बजाय आप जमीन पर लेट जाइए और इस तरह से ड्रामा कीजिए कि आपको चोट लगी है। आपका कुत्ता आपको देखने वापस आ जाएगा। नंबर इलेवन, कुत्तों के पैरों में पाए जाने वाले कई विकार लंबे नाखूनों की वजह से होते हैं। नंबर ट्वेल्व, कुत्ते अपने मालिक को हमेशा याद करते हैं, इसलिए ये वफादार माने जाते हैं। नंबर थर्टीन, जहां इंसानों का नॉर्मल टेम्परेचर सत्तानवे से निन्यानवे डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, वहीं कुत्तों के शरीर का नॉर्मल टेम्परेचर एक सौ एक से एक सौ एक पॉइंट दो डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। कुत्ते के शरीर का टेम्परेचर अगर निन्यानवे डिग्री से कम हो या एक सौ चार डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर हो तो ये उसकी हेल्थ के लिए गंभीर हो सकता है, इसलिए अपने डॉग को फौरन जानवरों के डॉक्टर के पास लेकर जाएं। नंबर फोर्टीन, कुत्ते बहुत अच्छे तैराक होते हैं, ये बहुत ही शानदार तैर सकते हैं। नंबर फिफ्टीन, कुत्ते दूसरे कुत्तों को लेकर जलन की भावना भी रख सकते हैं। अगर आप अपने कुत्ते के सामने ही किसी दूसरे कुत्ते को ज़्यादा लाड प्यार करते हैं तो इससे आपके कुत्ते में दूसरे कुत्ते के लिए जलन की भावना आ सकती है। सेवनटीन, कुत्तों की तीन पलकें होती हैं, जिनमें से एक पलक उनकी आंखों को नम और सुरक्षित रखने का काम करती है। एटीन, कुत्तों की वफादारी का शानदार उदाहरण हाचिको नाम के कुत्ते से मिलता है। हाचिको अपने मालिक की मौत के बाद भी अपनी अंतिम सांस तक एक ही जगह पर खड़े होकर अपने मालिक के वापस लौटने का इंतजार करता था। हाचिको ने लगभग दस साल तक अपने मालिक का इंतजार किया और इसी के साथ हाचिको दुनिया का सबसे वफादार कुत्ता बन गया। नंबर नाइनटीन, कुत्ते भेड़ियों के वंशज माने जाते हैं। इनका निन्यानवे परसेंट डी एन ए भेड़ियों से काफी मिलता जुलता है। ट्वेंटी, नॉर्मली छोटी नस्ल के कुत्तों की लाइफ बड़ी नस्ल के कुत्तों की तुलना में ज्यादा लंबी होती है। नंबर ट्वेंटी वन, सभी कुत्ते भौंकने की पावर को समझते हैं, इसलिए ऐसा करने पर उन्हें अपने मालिक का अटेंशन मिलता है, फिर चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव। कुत्ते अक्सर अपने मालिक का ध्यान खींचने के लिए भौंकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये थी कुत्तों के बारे में कुछ मज़ेदार जानकारियाँ। हालांकि जानकारियों की लिस्ट अभी भी बाकी है, पर इससे वीडियो ज़्यादा लंबा चला जाएगा और आप ही छोटी वीडियो देखना पसंद करते हैं। सो जानकारियों की इस लिस्ट को हम यहीं ख़त्म करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको और भी ज़्यादा जानकारियाँ कुत्ते के बारे में चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। हम आपके लिए कुत्तों से जुड़ी और ज़्यादा रोचक जानकारियों की वीडियो लेकर हाजिर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.